आज मेरी मम्मी ने bourn Vita का एक ऐसा यूज़ बताया जिसे देख करके मैं तो बिल्कुल ही सरप्राइज़ हो गई। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी bourn Vita का एक नया और अनोखा यूज़ देखना चाहते हैं तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को विस्तार से बताती हूँ। तो हमारे यहाँ पर एक bourn Vita का पैकेट था, छोटा वाला, जिसे मैंने खोल दिया था और वो कुछ समय बाद वो सीलन पकड़ करके, नमी पकड़ करके वो ख़राब हो चुका था, यानी कि उसकी गांठें बन चुकी थी, वो ख़राब हो चुका था, तो मैं फेंकने वाली थी। तो मेरी मम्मी ने बोला फेंको नहीं इसे, मैं इसका एक बहुत ही अच्छा ऐसा यूज़ करने वाली हूँ। मैंने बोला मम्मी इसका आप क्या यूज़ करेंगी? तो मम्मी ने गरम तवा किया और गरम तवे के ऊपर जितना भी bourn Vita था जो सीलन पकड़ चुका था उसे इस पर डाल दिया और उसके बाद मम्मी ने एक चम्मच इसमें शुगर पाउडर डाल दिया। अगर आपके पास शुगर पाउडर ना हो तो आप शुगर डाल सकते हैं, यानी कि चीनी डाल सकते हैं साबुत वाली। शुगर पाउडर डालेंगे तो वो मेल्ट होने में ज़्यादा आसानी हो जाएगी, सिर्फ डिफरेंस इतना होता है। तो जैसे ही शुगर पाउडर इसमें डाला तो ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स होने लगी और जैसे ही हीट आने लगी इस पर तो ये सारी चीज़ें मेल्ट होने लगी। उसके बाद मम्मी ने दो चुटकी इसमें हल्दी पाउडर डाला और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा थिक होने लगी थी तो मम्मी ने मेरे को बताई कि इस जगह हम चार चम्मच इसमें दूध डाल देंगे। आपके पास कच्चा दूध हो, पका दूध हो, कोई सा भी दूध हो, पैकेट वाला हो, कोई सा भी दूध हो, आप डाल सकते हैं। चार से पाँच चम्मच भी आप दूध डाल सकते हैं। जितना आपके पास bourn Vita की क्वांटिटी है उसके अनुसार आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा दूध कर सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, मेल्ट हो जाएंगी, तभी हमें दूध इसमें ऐड करना है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से एक बार फिर से मैं कहूँगी, अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि आप लोगों को इसी तरीके से अनोखे अनोखे use and tips and trick देखने को मिलते रहें। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें चार चम्मच दूध डाला और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। फ्लेम हम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम पर ये अच्छे से सारी चीज़ें बहुत जल्दी से मिक्स हो जाएंगी। हमें बिल्कुल भी टाइम लगने वाला नहीं है, हार्डली हमें एक से दो मिनट लगेंगी इस सारी प्रोसेस को करने में। आप लोग देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई। उसके बाद फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा हम ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे। आप लोग देख सकते हैं कितना थिक हो चुका है। बस हमें इतना ही हमें थिक करना है, ज़्यादा थिक हमें नहीं करना है।
मम्मी ने गैस बंद कर दिया था। उसके बाद मैंने पूछा, मम्मी आप बना क्या रही हो, बता तो दो कम से कम, आप ये bourn Vita का क्या करने वाली हो? तो मम्मी बोली मेरे से कि मैं इसका बहुत ही अच्छा सा यूज़ करने वाली हूँ, आप लोग रिज़ल्ट ज़रूर देखना, रिज़ल्ट देख करके तुम भी कहोगी वाओ मम्मी ये तो बहुत अच्छी चीज़ बनाई, काश ये पहले पता होता तो इससे पहले मैं bourn Vita को बिल्कुल भी नहीं फेंकती। मैंने बोला अच्छा मम्मी ऐसी बात है तो चलो मैं देख ही लेती हूँ। मैं भी देखने के लिए बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी कि कब ये ठंडा हो और कब इसका मैं यूज़ देखूँ। तो मम्मी ने क्या किया, जैसे ही ये ठंडा हो गया उसके बाद एक कटोरी में इसे अच्छे से ट्रांसफ़र कर लिया। मैं बोली मम्मी पता नहीं ये तो बहुत गंदा लग रहा है देखने में, पता नहीं आप क्या करने वाली है। मम्मी बोली देख देखती जाओ बस, जितना देखने में गंदा लग रहा है ना उतना ही अच्छा इसका रिजल्ट आने वाला है। मैंने बोला अच्छा मम्मी ऐसी बात है। तो मम्मी ने बताया इसका यूज़। मम्मी बोले चलो मैं आप लोगों को विस्तार से बताती हूँ हमें करना क्या है। मम्मी बोली इसे हम फेस पर लगाएंगे जित जिससे कि हमारी जो स्किन है वो ग्लासी स्किन हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी और साथ ही साथ में बहुत ही चमकदार होगी हमारी स्किन। और फेस पे जितनी भी झुर्रियाँ होंगी और झाइयाँ होंगी वो सारी की सारी ख़त्म हो जाएंगी और हमारा जो स्किन है फेस की वो बहुत ज़्यादा चमकदार बनेगा हमारा फेस। और हमारे फेस पर जितने भी एक्स्ट्रा हेयर्स होते हैं वो सारे रिमूव हो जाएंगे, क्योंकि ये ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा और जब इसे हम छुटाएंगे तो उसके साथ जो हमारे एक्स्ट्रा हेयर होते हैं फेस पर वो सारे रिमूव हो जाते हैं। अब इसे थोड़ा देर हम सूखने देंगे फेस पर लगाने के बाद, उसके बाद हम ठंडे पानी से इसे वॉश कर लेंगे। आप लोग स्वयं अंतर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा एकदम ग्लो आ जाता है, शाइन आ जाती है फेस पर। अगर आप लोग किसी पार्टी में जाना चाह रहे हैं और अगर आपने facial नहीं करा पाया है तो आप सिर्फ इस यूज़ को करिएगा, आपका फेस चमकदार बन जाएगा।